को बना दे। ब्लैक होल का एक चम्मच मिट्टी का भार कितना था? दस हाथी के बराबर। यानी इतनी मिट्टी लेंगे ना तो टेन एलिफेंट के बराबर होगा। एलिफेंट, दस एलिफेंट के बराबर होगा। अब जरा कल्पना कीजिए कि अगर हम ब्लैक होल की कोई मिट्टी एक कटोरा ले लेते हैं इतना, तो इससे जरा और खतरनाक हो जाएगा। अगर इससे हम एक घर बराबर ले लेते हैं मिट्टी तो और खतरनाक होगा। सोचिए इससे हम पहाड़ बराबर अगर इसका मिट्टी ले लेते हैं तो कितना भयानक होगा, और भी ज्यादा चीजें हो जाएंगी। ये ब्लैक होल कितना भयानक डेंसिटी होती है, इसकी घनत्व तो बहुत ही ज्यादा होता है। हम आपको बता भी दिए हैं कि घनत्व उसी का ज्यादा होता है जिसका ब्लैक होल बहुत बड़ा होता है। अब कल्पना कीजिए इतना बड़ा तारा सिकुड़ के ब्लैक होल में जाता है, लास्ट में तारा, बड़े तारे ब्लैक होल बन जाते हैं, एकदम लास्ट में जाके ब्लैक होल बनते हैं। तो ब्लैक होल जो चीज है वो दिखने में भले छोटी होती है लेकिन उस ससुरा का डेंसिटी बहुत ज्यादा होता है। ये ब्लैक होल जितना बड़ा होगा उतना घातक हो सकता है। अगर ब्लैक होल का ये इतना छोटे ब्लैक होल का जो द्रव्यमान है वो दस हाथियों के बराबर है, आपके ऊपर अगर छोटा सा ब्लैक होल ऐसे गिर गया तो आप कहाँ जाएंगे आपको पता ही नहीं, चीर के निकल जाएगा आपको वहां पर। इतना हैवी होता है ब्लैक होल। तो क्योंकि इसका घनत्व तो क्या था, बहुत ज्यादा था, एक इतना ज्यादा डेंसिटी है कि इससे प्रकाश भी टकरा के वापस नहीं जा सकता है ब्लैक होल से। तो इस ब्लैक होल जैसा एक अगर कल्पना कीजिए एक ग्रह है, कैसा है ग्रह है, पृथ्वी बराबर कोई ग्रह है जो ब्लैक होल का बना हुआ है। आप कल्पना नहीं कर सकते हैं कि उसमें कितना ज्यादा डेंसिटी होगा। उस ग्रह से आप पृथ्वी जैसे सौ ग्रह को बना सकते हैं तोड़ तोड़ के, क्योंकि वो क्या है, उसका डेंसिटी बहुत ज्यादा है। डेंसिटी क्या रहता है, ज्यादा रहता है। जैसे एल्यूमिनियम देखें, एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम की डेंसिटी बहुत ज्यादा रहती है। तो इतना छोटा एक एल्यूमिनियम का गोला लेता है इंसान, एल्यूमिनियम का एक छोटा सा गोला लेता है और इसको मशीन में पीट पीट के, पीट पीट के, पीट पीट के क्या करता है, एक चादर बना देता है, एक इतना चौड़ा चादर बना देता है और पतला चादर। तो आप दुकान पे जाइएगा काजू बर्फी खरीदने ना, तो उसके ऊपर एक सटाया रहेगा चांदी का पेपर। लोग बोलते हैं चांदी का पेपर, भैया वो चांदी का नहीं रहता है, एल्यूमिनियम का रहता है। क्वेश्चन पूछा हुआ है कि मिठाइयों के ऊपर चांदी का परत चढ़ाते हैं वो किसका रहता है, तो वो एल्यूमिनियम का रहता है। तो क्या आप देखते हैं कि इतना छोटा सा एल्यूमिनियम को पीट पाट के कितना चौड़ा कर दिया, क्योंकि एल्यूमिनियम में डेंसिटी ज्यादा थी, एल्यूमिनियम में डेंसिटी ज्यादा थी। वैसे ही जो था जॉर्ज लेमेत्रे ने बताया कि एक ऐसा तारा था जिसकी डेंसिटी इतनी ज्यादा थी जितना ब्लैक होल का होता है, और उसका साइज भी बहुत बड़ा था, तारा के बराबर था। अब बताइए भाई, एक तो, तो ससुरा का डेंसिटी ज्यादा है, उसके बाद वो तारा के बराबर है, तो उससे आप टूट, अगर आप उसे तोड़ेंगे तो उसमें से हजारों की संख्या में आप नए तारों को बना सकते हैं। नए तारों को आप क्या बना सकते हैं, हजारों की संख्या में, लाखों की संख्या में आप बना सकते हैं। तो जॉर्ज लेमेत्रे ने कहा कि ऐसे ही एक बहुत ही ज्यादा घनत्व का तारा था, वो अचानक विस्फोट कर गया। और विस्फोट किया ना तो उसी से जितने तारे बने हैं, सब के सब उसी से बने हैं। दुनिया में जितने भी तारे बने हैं, वो बड़े तारे के एक छोटे छोटे हिस्सा मात्र है। इसी को कहा गया बिग बैंग थ्योरी। आज से पंद्रह मिलियन साल पहले हुई थी और वहीं से डेट का गणना, समय की गणना चालू हुई थी। तो पूरे ब्रह्मांड का निर्माण किससे हुआ है? उन्हीं black big bang theory. Big bang theory के जन्मदाता किसे कहा जाता है? जॉर्ज लेमेंतेरे को। जॉर्ज लेमेंतेरे कहाँ के रहने वाले थे? तो बेल्जियम के रहने वाले थे जॉर्ज लेमेंतेरे। इनके हिसाब से सारे तारों का निर्माण उन्हीं से हुआ है। अब ये तारों के समूह को हम लोग क्या कह देते हैं भैया? आकाशगंगा कह देते हैं। तारों के समूह को आकाशगंगा के नाम से जानते हैं। अब ये आकाशगंगाओं के समूह को हम क्लस्टर कहते हैं। तीन आकाशगंगाओं के समूह को क्या कहते हैं? क्लस्टर कहते हैं। तो यहाँ पे सारे आकाशगंगा हैं सब। तो बिग बैंग थ्योरी के हिसाब से समझ में आ गया। ब्रह्मांड में क्या है? आकाशगंगा है। आकाशगंगा के समूह को क्या कहते हैं? क्लस्टर कहते हैं। उसे क्या कहेंगे? क्लस्टर कहेंगे। अब आप यहाँ तो समझिए, अगर सपोज़ कीजिए कि ये पूरा का पूरा ब्रह्मांड है तो इसके अंदर क्या आएँगे? आकाशगंगा आएँगी, सॉरी क्लस्टर आएगा। क्लस्टर के अंदर क्या आएगा? आकाशगंगा आएगा। आकाशगंगा के अंदर तारामंडल, तारामंडल के अंदर नक्षत्र, और नक्षत्र के अंदर सौर मंडल आएगा। नक्षत्र के अंदर सौर मंडल आएँगे सब। यानी सबसे बड़ा चीज क्या हो गया भैया? ये सबसे बड़ा चीज ये ब्रह्मांड हो गया, ब्रह्मांड। उसके बाद क्या हो जाता है? ब्रह्मांड के नीचे अगर देखेंगे तो ब्रह्मांड से नीचे जाएँगे तो क्या हो जाता है भैया? क्लस्टर, क्लस्टर। उसके नीचे आकाशगंगा, क्लस्टर के अंदर आते हैं आकाशगंगा, आकाश गंगा। तीन आकाशगंगा को मिलाएँगे तो क्या हो जाता है? क्लस्टर बनता है। आकाशगंगा में हमारी आकाशगंगा अगर देखेंगे, देखिए यहाँ पर हमारी आकाशगंगा में सूरज के समीप अगर रहेगा तो नक्षत्र, थोड़ा दूर रहेगा तो तारामंडल। तो इसमें आते हैं क्या? तारामंडल, तारा मंडल। उसके अंदर क्या आएगा? नक्षत्र, नक्षत्र। उसके अंदर आपका सूर्य, सूर्य आ जाता है, सौर, सूरज आ जाता है। यानी अब तक जितना चीज देख रहे हैं वो तारों का ही खेल है। तो इस पूरे के पूरे ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स में आपको केवल दो चीजें मिलेंगी, दो तारों के बीच का खाली जगह या तो फिर तारे। दुनिया में यही, पूरे ब्रह्मांड में यही मिलेगा, एक स्टार है, एक ये स्टार है। तो आपको स्टार मिलेंगे, या तो वो स्टार बड़े होंगे या तो छोटे होंगे, और उनके बीच के खाली जगह होगा। खाली जगह को क्या कहा जाता है? स्पेस यानी अंतरिक्ष, स्पेस यानी अंतरिक्ष। तो ब्रह्मांड किससे मिलकर बना है? तारा और स्पेस से मिलकर बना हुआ है। यहाँ पर किसी को इतना में दिक्कत नहीं है। जितने तारे मिलके बने हैं वो पहले क्या थे? एक ही में थे। विस्फोट करने के बाद वो क्या हो गए? बिखर चुके हैं। विस्फोट करने के बाद वो बिखर चुके हैं। बिग बैंग थ्योरी किसने दिया था? आंसर, बिग बैंग थ्योरी किसने दिया? जॉर्ज लेमेंतेरे ने। ये सब क्या चीजें भैया? आकाशगंगाएं हैं सर, ये सब आकाशगंगा है सर। आकाशगंगा को इंग्लिश में क्या कहते हैं? गैलेक्सी कहते हैं, गैलेक्सी।
गैलेक्सी किस चीज़ से मिलकर बनी होती है? तो तारों से मिलकर बनी होती है। गैलेक्सी किस चीज़ से मिलकर बनी है? तो तारों से मिलकर बनी है। ये सारी की सारी गैलेक्सी हैं सब। एक ब्रह्मांड में लगभग कितनी गैलेक्सी हैं सब? सौ अरब गैलेक्सी हैं सब। जॉर्ज लेमेंतेरे वेरी गुड। चलिए, याद रखिएगा। अब जरा कंसेप्ट से यहाँ समझिए। बाबू लोग, अब बस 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 कमेंट ज़्यादा नहीं, अब यहाँ से समझिए। तारों के, ये सारा का सारा क्या है? ब्रह्मांड है। ब्रह्मांड यानी यूनिवर्स, इंग्लिश वाले लोग ध्यान से समझिएगा। जितने यूनिवर्स है, उसमें सारा का सारा खेल केवल दो चीज़ का है। या तो इन तारों का है, या तो इनके बीच के स्पेस का है, अंतरिक्ष का है। और तो कुछ नहीं ना है यहाँ पे। तारों के समूह को हम क्या कर देते हैं? आकाशगंगा। और आकाशगंगाओं के समूह को क्या कहते हैं? क्लस्टर। इसी में अब तारामंडल आ जाता है, इसी में नक्षत्र आ जाता है। यानी सारा खेल तारा और किसका है भैया? तारा और स्पेस का। रात में आप बैठिएगा तो अंतरिक्ष में, आसमान में देखेंगे, यानी केवल आपको या तो खाली जगह मिलेगा या तो तारे मिलेंगे। उन्हीं तारों के बीच में हम लोग हैं लो। एक हम लोग का ग्रह है तो ग्रह तो कोई चीजें नहीं है ब्रह्मांड के हिसाब से, वो बहुत छोटी चीज हो जाती है। इसके बाद एक वैज्ञानिक आए जिनका नाम था एडविन हब्बल। एडविन हब्बल ने एक टेलीस्कोप बनाया था और फिर एक टेलीस्कोप को अंतरिक्ष में भेजा गया हब्बल नामक टेलीस्कोप से, और जिससे देखा गया ना, तो देखा ये गया कि जितने भी ये ब्रह्मांड के हिस्सा हैं, ये सब आपस में एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। क्या जा रहे हैं? दूर दूर जा रहे हैं। यानी पहले जो विस्फोट हुआ था तो बिग बैंग थ्योरी यानी महाविस्फोट के सिद्धांत किसी न किसी खिंचाव के वजह से हुआ था। जो तारा भट ब्लास्ट किया था, वो कोई ना कोई ऐसी शक्ति थी जो बाहर से उसे खींची और वो ब्लास्ट किया और छोटे छोटे तारों में बिखर गया। उन्हीं तारों के समूह को आकाशगंगा कहते हैं। लेकिन एडविन हब्बल ने बताया कि ये आकाशगंगा में भी क्या हो रहे हैं, ये आपस में दूर जा रहे हैं, दूर जा रहे हैं, क्या आ रहे हैं, दूर जा रहे हैं। तो ये सारे के सारे तारे क्या हो रहे हैं, दूर जा रहे हैं। जिस दिन इन्हें दूर भेजने वाली शक्ति खत्म हो जाएगी, यानी जब इन्हें खींचने वाली शक्ति खत्म हो जाएगी, तो एक समय ऐसा आएगा कि फिर ये आपस में आके फिर जुड़ जाएँगे और फिर वो अपना जो मूल गोला था उसका निर्माण कर लेंगे। तो जो बिग बैंग था वो वापस जाके आपस में जुड़ जाएगा, तो जुड़ जाने को कहते हैं क्रंच। तो जब जुड़ेगा तो उसे कहा जाएगा सुपर क्रंच का सिद्धांत, सुपर क्रंच सिद्धांत। उस क्वेश्चन आएगा आपसे कि बिग बैंग सिद्धांत का अंत कब होगा। तो बिग बैंग तो ब्लास्ट हुआ, जब वो सुपर क्रंच का रूप ले लेगा तो वापस आकर जुड़ जाएगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो किसने बताया था कि पूरा ब्रह्मांड फैल रहा है? देखिए, ब्रह्मांड के विस्फोट का सिद्धांत जॉर्ज लेमेंतेरे ने दिया था, लेकिन एडविन हब्बल जो थे एडविन हब्बल ने बताया था कि ब्रह्मांड क्या हो रहा है, विस्तारित हो रहा है, ब्रह्मांड विस्तारित हो रहा है। और जिस दिन यह ब्रह्मांड विस्तारित हो रहा है, धीरे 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 जब ये ब्रह्मांड की खिंचाव का बल खत्म होगा तो फिर ये आपस में आकर जुड़ जाएँगे। उस जुड़ाव बल को कहेंगे सुपर क्रंच। क्या कहेंगे? क्रंच। एगो चॉकलेट वॉकलेट भी आता है कुछ क्रंच खाने वाला। सुपर क्रंच और बिग बैंग थ्योरी समझ में आ गया, दोनों एक दूसरे के उल्टा है सब। किसने बताया था कि ब्रह्मांड विस्तारित हो रहा है? तो एडविन हब्बल। एडविन हब्बल के नाम पर क्या छोड़ा गया है? रॉकेट छोड़ा गया है, चिड़ियाघर है, बंदरगाह है कि दूरबीन है? तो एक दूरबीन है। ये दूरबीन ज़मीन पर है या अंतरिक्ष में छोड़ दिया गया है सैटेलाइट के जैसे? तो अंतरिक्ष में छोड़ दिया गया है सैटेलाइट के जैसे। किसके जैसे? सैटेलाइट के जैसे। अब आइए बाबूआ इस सिद्धांत पे देखते हैं। भाई बिग बैंग थ्योरी जल्दी समझे में नहीं आता है किसी को। लड़का कहता है कि ससुरा एगो तरवा से दस गो तारा कैसे बन गया, और वो बड़का बड़का। तो भाई साहब पहली बात समझिए, जो तरवा भड़का था ना ब्लैक, वो वो ससुरा ब्लैक होल था, मतलब ब्लैक होल की जैसे उसके में अंदर भी घनत्व था, तो बहुत ज्यादा घना था। वो ब्लास्ट किया ना तो कम घना वाला बहुत ज्यादा निकल के चला आया सब। जैसे बिग बैंग थ्योरी का सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम आपको देते हैं। देखो भैया कैसे दें आपको एग्जाम्पल। आई बिग बैंग थ्योरी तुम बंद हो जाओ, वीडियो लास्ट में बताएँगे आपको। आकाश गंगा है सभी सब। देखिए बिग बैंग थ्योरी हम आपको अपनी भाषा में बता देते हैं। भैया लड्डू कहाँ है? हाँ, आप में लड्डू देखे होंगे आप लोग खाने वाले। सीबीएसई वाला लड्डू को क्या बोलता है सब भाई? सीबीएसई वाला सब लड्डू को क्या बोलता है जल्दी बताओ भाई। लड्डू ही बोलता है सब। आज बढ़िया लड्डू मिलना रे भाई, चलो यही लड्डू दिखा। अब आपके दिमाग में धीरे धीरे आइडिया आ रहा होगा बिग बैंग थ्योरी कैसे था। देखिए बाबू, इसमें से हम एक लड्डू की कल्पना करते हैं। एक लड्डू, एगो लड्डू, बड़का नहीं, खाली एगो लड्डू। ये एगो लड्डुआ को अगर आप फोड़ेंगे तो छोटा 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 बुनिया में बहुत ज्यादा बट जाएगा। क्या हो जाएगा? बहुत ज्यादा बट जाएगा। तो यही बोल दिया था जॉर्ज लेमेत्रे कि एगो लड्डू ऐसा रहलो डेढ़ पंद्रह मिलियन पहले ब्लास्ट होके छितरा गया, तो छोटका छोटका को तारा कहा गया। छोटका छोटका को क्या कहा गया? तारा कहा गया। समझ में आया? लड्डू जैसन हो गया। अब वापस लड्डुआ को सान देंगे एक के में, ऐसे ऐसे ले सान के वापस। नहीं देखते कब लड्डू घर में देखिएगा, आपका भी होगा तो घर ही लड्डू बनेगा। तो लड्डुआ को आपस में सान देंगे तो फिर से एगो लड्डू बन जाएगा, तो उसे क्या कहेंगे? सुपर क्रंच हो गया, सुपर क्रंच। ससुरा एकरे बोलता है जॉर्ज लेमेत्रे बिग बैंग थ्योरी। सीधा बोलना ससुरा, एगो लड्डू ऐसा था फूट के फूट के ओकर दाना बन गया वहां पे। तो दुनिया भर का सिद्धांत बोलता है। समझ में आ गया? सीबीएसई वाला, सीबीएसई वाला लड्डू खाया है सब कभी? This is Hindi medium मिठाई। सीबीएसई वाला दुकान, हाँ हाँ, सीबीएसई वाला मोती चूर का खाता है सब।
अलगे प्राणी है सब, वो सब वो मंदाकिनी का नहीं है सब सीबीएसई वाला, वो देवयानी में का है सब वहां पे। देखो भैया सीबीएसई वाला बड़ी खुशी आता है सब हमारे ऊपर। सीबीएसई वाला खाया है सब कि नहीं मिठाई? स्वीट बॉल, देखो सीबीएसई वालों को स्वीट बॉल बोल रहा है, स्वीट बॉल तो रसगुल्ला को कौन चीज बोलेगा? Sweet liquid ball. <laughs> देखो भैया ये लड्डू है, ये क्या है? लड्डू। बिग बैंग थ्योरी हम आपको समझा देते हैं देसी भाषा में। ये है लड्डू, ये है लड्डू, ये लड्डू है यहाँ पे। अब जब ये लड्डू को फोड़ेंगे तो क्या होगा? बिग बैंग थ्योरी। तो लड्डू कुछ इस तरह से भी बिखर जाएगा, कुछ लड्डू के टुकड़े टुकड़े भी रहेंगे और कुछ छोटे छोटे दाने भी रह जाएंगे। ये लड्डू बिखर गया, लड्डू बिखर गया, ये लड्डू क्या हो गया? बिखर गया। ये लड्डू खत्म, लड्डू बिखर गया। जो लड्डुआ भड़कल है उसी को कहते हैं बिग बैंग थ्योरी। भड़का हुआ लड्डू is known as big bang theory. और ये सब तारे बिखर गए। जहां तारा ग्रुप में मिला, जहां जहां तारा ग्रुप में मिला, इसको कह दिया गया गैलेक्सी, इसको कह दिया गया गैलेक्सी, इसे कह दिया गया गैलेक्सी। तो जहां जहां भड़का हुआ तारों में से, लड्डू में से, ग्रुप में एक के जगह सनाइल मिल गया था, जिस तरह मंदिर के पास देखेंगे ना प्रसादी ना, लड्डुआ फोड़ के इतनी इतनी लड्डू दे देते हैं, लीजिए लीजिए लीजिए, प्रसाद प्रसाद की तरह होता है, बात उसको समझिए। तो ये हो गया। अब इन तीनों को मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? सुपर क्लस्टर बन जाएगा। क्या बन जाएगा? सुपर क्लस्टर बन जाएगा। ये सब तारे हैं सब। हम लोग का एगो हो जाएगा Mandakini, Andromeda, NGC seven thirty three, ऐसा और कुछ कुछ होगा, सब भाड़ में जाओ तुम लोग यहाँ पर। अब इसी में हो जाएगा तारामंडल, इसी में हो जाएगा आपका नक्षत्र, इसी में यही से हो जाएगा। तो क्या चीज दिख रहा है पूरे ब्रह्मांड में? क्या दिख रहा है? There is nothing in this universe, only two thing, stars and space. Stars है या तो स्पेस है, इसी से क्या बन जाता है ब्रह्मांड। हब्बल बोला कि ये और ही छितरा रहा है, तो भैया कहीं लड्डू फोड़ के रख दीजिएगा तो आंधी उधी मारेगा तो और ही छितरा जाएगा। और इसी को जब समेट दीजिएगा वापस, तो जैसे समेटिएगा वापस तो लड्डू वापस आ जाएगा। लड्डू आ गया वापस, ये बन गया super crunch, super crunch, super crunch. समझ में आ गया कि नहीं आ गया? अरे भैया अब आगे कुछ बताएंगे, बिग बैंग थ्योरी बताओ। भैया बिग बैंग में लड़कवा सोचता है ना कि जो तारवा हित चुकी तारा था, लड़का को बोलो तारा तो वो सोच लेता है रतिया में जो दिखता है। अरे भैया हमारा सूरज तारा है और पृथ्वी से ससुरा 109 गुना बड़ है वो, इतना बड़ा पृथ्वी है, सूरज है। देखिए ऐसे बनाते हैं, देखिए ये देखिए, ये है हमारा पृथ्वी, सूर्य, ये हमारा सूर्य है और इसी के पास हम बना देते हैं पृथ्वी को। ये नीला वाला हमारे पृथ्वी है और ये सूर्य है।